श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि नववर्ष बहुत जल्द आने वाला है और आप सभी लोग ये भी चाहते होंगे कि यह नववर्ष आप लोगों के घर परिवार के लिए बहुत ही खुशहाल भरा हो। जैसे कि आपके घर में कभी भी पैसों की, धन की कभी कोई कमी ना आए, माँ लक्ष्मी इस नववर्ष में आपसे हमेशा प्रसन्न रहें। आपके घर में कभी भी कोई रोग बीमारी जो है आपके परिवार के सदस्यों को ना घेरे। आपका घर परिवार इस नववर्ष में हमेशा बहुत ही खुशहाल रहे, हमेशा आपके घर में खुशहाली जो है आती रहे। तो उस दोस्तों, उसके लिए आपको इस नववर्ष में कुछ नियमों का पालन ज़रूर विशेष रूप से करना चाहिए, जो कि हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। ये वो विशेष नियम है जिन नियमों को अगर आप लोग पालन कर लेते हैं तो आपका नववर्ष बहुत ही खुशहाल रहेगा और आपके जीवन में भगवान का आशीर्वाद भी आपको प्राप्त होगा, माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर होगी। ठीक है, तो वो कौन से नियम है वो हम आपको बताने जा रहे हैं। नियमों को अच्छे से सुनिए और अपने जीवन में ज़रूर अपनाइए। तो सबसे पहला जो नियम आता है वो माताओं बहनों के लिए है। ये माताओं बहनों के लिए कुछ विशेष नियम है, तो आप लोग ज़रूर सुने। तो दोस्तों, माताओं बहनों को कभी भी रात के बचे हुए आटे का जो है सुबह भोजन नहीं बनाना चाहिए। कई सारी माताएं बहनें ऐसी होती हैं जो कि रात में आटा गूंद देती हैं और आधी रोटियां रात में बना देती हैं और आधी रोटियां सुबह बनाती हैं, उसी आटे की चूँकि रात में गूंदा गूंदा गया था। ठीक है, तो माताओं बहनों से निवेदन है कि रात में अगर आपने कोई आटा गूंद कर रखा हुआ है तो उसकी रोटियाँ आपको रात में ही पूरी बनाकर रखनी है। आपको उस आटे को बचाकर उसकी रोटियाँ सुबह नहीं बनानी है। अगर आप लोग ऐसा करते हैं तो इससे आपके घर में जो है दोष लगता है, माँ लक्ष्मी आपसे रुष्ट होती हैं, कभी भी आपके घर में माँ लक्ष्मी प्रवेश नहीं करती हैं। तो इसीलिए आप लोगों को क्या ध्यान में रखना है कि रात में अगर आप लोग कोई आटा गूंद कर रख रहे हैं तो उस आटे की रोटियां आपको पूरी रात में ही बनाकर रख देनी है। उस आटे गूंदे हुए आटे को आपको रात भर अपने घर में नहीं रखना है और ना ही सुबह उसकी रोटियां बनानी है। ठीक है, रात में ही उस आटे की पूरी रोटियां बनाकर रख देनी है। उसके बाद जो दूसरी बात है वो भी हमारी माताओं बहनों के लिए ही है, वो ये है कि आप लोगों को जो है कभी भी अपने घर की रसोई घर में बिना स्नान करे नहीं प्रवेश करना चाहिए। ठीक है, अगर आप लोगों ने स्नान नहीं किया है तो आप अपने घर के रसोई घर में प्रवेश ना करें, इससे भी माँ लक्ष्मी रुष्ट होती हैं और आपके घर में दोष लगता है। तो स्नान करके ही अपने घर के रसोई घर में जो है आप लोग प्रवेश किया करें। उसके बाद जो तीसरी बात है वो भी माताओं बहनों के लिए है, वो ये है कि कभी भी माताओं बहनों को यहाँ पर खुले बालों में जो है भोजन नहीं बनाना चाहिए, खुले बाल करके जो है रसोई घर में प्रवेश नहीं करना चाहिए। ठीक है, और ना ही प्रसाद अगर आप कभी बनाने जाएँ तो खुले बालों में कभी प्रसाद नहीं बनाना चाहिए। ठीक है, इस बात का आपको ध्यान रखना है, इससे माँ लक्ष्मी रुष्ट होती हैं अगर आप लोग ऐसे काम करते हैं और साथ ही में आपके ऊपर दोष भी लगता है। उसके बाद जो अगली जो बात है, विशेष बात है जो कि आपको इस नए साल में ध्यान में रखनी है, वो माताओं बहनों के लिए है कि आपको कभी भी अपने अपवित्र दिनों में और अपने पैरों में चप्पल पहनकर कभी भी रसोई घर में प्रवेश नहीं करना चाहिए। इस बात का आपको ध्यान रखना है, वरना लक्ष्मी जी आपसे रुष्ट हो जाएंगी और आपके ऊपर दोष भी साथ में लग जाएगा। अब जो अगली हम विशेष नियम आपको बताने जा रहे हैं ये विद्यार्थियों के लिए है जो कि अभी अपने जीवन में शिक्षा को ग्रहण कर रहे हैं और अपने जीवन में सफलता को प्राप्त करना चाहते हैं। तो उन लोगों के लिए कुछ विशेष नियम है, वो अपने जीवन में अपनाएं और वो खुद जानेंगे कि वो कितनी सफलता की ओर अग्रसर होते हैं नियमों का पालन करने के बाद। तो दोस्तों, सबसे पहला जो नियम है विद्यार्थी के लिए वो ये है कि आप लोगों को क्या करना है कि प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में सुबह सुबह उठना है। ठीक है, ब्रह्म मुहूर्त में सुबह सुबह उठने के बाद आपको अपनी शिक्षा का अध्ययन करना है। आप जिस भी चीज़ की पढ़ाई कर रहे हैं, अध्ययन कर रहे हैं, शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, आपको जो है प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में उठना है, मतलब चार से पाँच बजे के बीच में, और उस समय उठकर कुछ समय के लिए जो है आपको अपने पढ़ाई का, अपनी शिक्षा का अध्ययन करना है, ठीक है। और प्रातःकाल सुबह सुबह उठकर ही आपको अपने माता पिता के चरणों को स्पर्श करना चाहिए, मतलब कि भूमि को भी आपको स्पर्श करना चाहिए, भूमि के भी पैर पड़ने चाहिए, मतलब ज़मीन के पैर पड़ने चाहिए, धरती माता के पैर पड़ने चाहिए। उसके बाद जो है आप लोगों को माता पिता के भी पैर ज़रूर पड़ने चाहिए, है ना। इससे भी आपको जो है भगवान का आशीर्वाद तो प्राप्त होता ही है, माता पिता का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है और उससे आप अपने जीवन में बहुत आगे बढ़ते हैं। उसके बाद जो अगली बात है, अगला नियम है विद्यार्थियों के लिए, वो ये है कि विद्यार्थी प्रतिदिन नियम से जो है एक तांबे के लोटे में जल भरकर सूर्य को अर्घ ज़रूर दिया करें। इससे आपके दिमाग की जो शक्ति होती है वो बढ़ती है, आपकी एकाग्रता बढ़ती है, आपके याद करने की क्षमता बढ़ती है, आप जो एक बार पढ़ लेते हैं वो आप भूलते नहीं हैं, ठीक है। इस बात को आप ज़रूर से ध्यान रखिएगा। अब दोस्तों जो अगले नियम हम आप लोगों को बता रहे जा रहे हैं, ये सभी लोगों के लिए है, सभी लोगों को अपने घर में इन विशेष नियमों का पालन करना चाहिए। तो दोस्तों वो नियम ये हैं कि कभी भी आप लोगों को शाम के समय सोना नहीं चाहिए। कोई भी व्यक्ति हो, घर का कोई भी सदस्य हो, शाम के समय आपको भूल कर भी नहीं सोना चाहिए। इस बात का विशेष रूप से आप लोग ध्यान रखें, है ना। उसके बाद दोस्तों जो अगला नियम है वो ये है कि शाम के समय कभी भी आपको कंघी नहीं ऊँचना चाहिए। क्या नहीं ऊँचना चाहिए? कंघी। जो आप लोग शाम के समय अगर आप कहीं पर जा रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं तो आप कंघी को लेकर अपने बालों को ना ऊँचे शाम के समय, ठीक है। ये जो हम आपको नियम बता रहे हैं, अगर आप ये नियम मतलब नहीं मानते हैं तो निश्चित ही आपके घर में जो है दोष लगता है, आपके घर में माँ लक्ष्मी कभी भी प्रवेश नहीं करती हैं, ठीक है। तो शाम के समय आपको अपने बालों की कंघी कभी भी भूल कर भी नहीं करना चाहिए। उसके बाद दोस्तों शाम के समय अगर आपके घर पर कोई उधार मांगने आ जाता है, मतलब पैसा मांगने आ जाता है, या आपके घर की कोई भी सामग्री, कोई भी चीज़ उधार मांगने आ जाता है कि भाई ये सब्जी दे दो, ये नमक दे दो, या कोई भी शक्कर दे दो, तो आपको शाम के समय किसी को भी अपने घर की कोई भी कीमती चीज़ या कोई भी सामग्री या धन कभी भी किसी को शाम के समय नहीं देना चाहिए। अगर आप ऐसा कर देते हैं तो आपके घर से ये समझिए कि माँ लक्ष्मी जा रही हैं वो, ठीक है। माँ लक्ष्मी आपके घर से चली जाती हैं अगर आप शाम के समय किसी को भी उधार देते हैं या कुछ भी करते हैं, ठीक है। और शाम के समय दोस्तों कोशिश किया करो कि आपके घर का कोई भी सदस्य बाहर ना जाया करे। शाम होने के बाद या शाम होने के पहले अगर चला गया है तो दिक्कत नहीं है, पर जैसे ही शाम हो गई, शाम होने के बाद अगर आपके घर का कोई भी सदस्य बाहर जा रहा है बिना किसी कारणवश, बिना किसी मतलब कारण के, तो उसको नहीं जाना चाहिए। ऐसा बिल्कुल भी आप लोगों को नहीं करना चाहिए। इस नियम को आप विशेष रूप से ध्यान रखें। शाम के समय कोई भी आपके घर का व्यक्ति बाहर ना जाया करे, है ना, और किसी को भी कोई चीज़ उधार ना दिया करे। उसके बाद दोस्तों अगला जो नियम है वो ये है कि आपको शाम के समय अपने घर की चौखट पर, दहली पर कभी भी नहीं बैठना चाहिए। कहाँ पर? अपने घर की कोई भी जो मुख्य द्वार है या जो आपका मेन गेट है या जो अंदर के द्वार हैं, चौखट हैं, उन पर आपको कभी भी यहाँ पर भूल कर भी नहीं बैठना चाहिए शाम के समय विशेषकर। वैसे तो बैठना ही नहीं चाहिए आपको अपनी चौखटों पे, है ना, अपने मुख्य दरवाज़ों के द्वारे पे बैठना ही नहीं चाहिए, पर दोस्तों शाम के समय विशेष रूप से आपको बैठना ही नहीं चाहिए, है ना।
उसके बाद दोस्तों शाम का जो समय होता है उस समय आपको अपने घर के खिड़की दरवाजे खुले रखने चाहिए। क्या रखने चाहिए? अपने घर के खिड़की जो दरवाजे हैं वो खुले रखने चाहिए। सिर्फ शाम के समय की हम बात बता रहे हैं, क्योंकि शाम का जो समय होता है वो भगवान का भ्रमण का समय होता है, मतलब भगवान शिव और माता पार्वती भ्रमण के लिए निकलते हैं और उस समय जब आपके घर के दरवाजे बंद मिलेंगे तो आपके घर में ना तो उन्नति आएगी, ना माँ लक्ष्मी प्रवेश करेंगी, ना कुछ होगा, ठीक है। तो इसीलिए शाम के समय अपने घर के सभी खिड़की दरवाजे सिर्फ शाम के कुछ पलों के लिए, कुछ समय के लिए अपने घर के सारे खिड़की दरवाजे खोल दिया करें, ताकि जो बाहर की हवा है, बाहर की रोशनी है, वो आपके घर के अंदर प्रवेश करे, ठीक है। और शाम के समय अपने घर के खिड़की दरवाज़ा खोलना बहुत ही ज़रूरी होता है, इस बात का आप लोग ध्यान रखें। और दोस्तों कभी भी अगर आप लोगों के घर में इस नववर्ष में अतिथि आते हैं तो आपको उनका भगवान के जैसे स्वागत करना है। इसलिए आप लोगों ने ये बात भी सुनी होगी कि अतिथि जो है भगवान का एक स्वरूप होते हैं, तो आपको जो है अतिथि का ऐसे सम्मान करना है जैसे कि भगवान आपके द्वार पर आए हैं। क्योंकि दोस्तों शायद कहीं ना कहीं अतिथि हमारे लिए वो ही भगवान जैसे होते हैं, क्योंकि अगर हमने अतिथि का सम्मान कर लिया तो आप ये समझिए कि भगवान आपसे प्रसन्न हो जाते हैं। जैसे कि आपके घर में कभी कोई अतिथि आते हैं और अतिथि आते हैं तो सिर्फ ऐसा नहीं कि आप सिर्फ उनका सम्मान करें, आपके घर में जितने सदस्य हैं वो सभी लोग बराबरी से जो है अपना अपना सम्मान करें उन अतिथिगणों का, ठीक है। ऐसा ना हो कि भाई अतिथि आपके घर में आ गए हैं और आप अंदर बैठे हुए हैं, तो ये अतिथि का अपमान होता है और भगवान भी इससे रुष्ट होते हैं। तो अतिथि का अब जो है यहाँ पर आपको सम्मान सबसे पहले करना चाहिए, है ना। इस बात का आप लोगों को बहुत ही विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। अगली जो विशेष नियम है वो ये है कि आप लोगों को जो है यहाँ पर ये नियम ज़रूर मालूम होगा कि देवी को, देवियों को जो है कौन सी बाती का दीपक लगाया जाता है और देवताओं को कौन सी बाती का दीपक लगाया जाता है। कई सारे लोगों को नहीं भी पता है तो हम आप लोगों को बता देते हैं, इस नियम का भी आप लोग पालन कर लीजिएगा ताकि आप लोगों को जो है यहाँ पर इससे कुछ ज्ञान की प्राप्ति हो, ठीक है, और आप सही जो है दीपक जो है भगवान के सामने प्रज्वलित करें। तो दोस्तों यहाँ पर आपको जो है सबसे पहली बात हम देवताओं के लिए कर लेते हैं, जैसे शिव जी हो गए, राम जी हो गए, है ना, उसके बाद कोई भी देवी देवता हो गए, तो देवी देवताओं के सामने मतलब देवताओं के सामने आपको गोल बाती का दीपक लगाना चाहिए। अब उसमें आप तेल डाल रहे हैं, घी डाल रहे हैं, वो आपके ऊपर है, पर जो देवता होते हैं देवताओं के सामने हमेशा जो है गोल बाती का दीपक लगाया जाता है, ठीक है। ये जो नियम है ये पहले से ही है और, और ये हमारे शास्त्रों में लिखा हुआ है कि देवताओं के सामने हमेशा गोल बाती का दीपक लगाया जाता है। उसके बाद जो देवियाँ होती हैं जैसे कि माँ लक्ष्मी हो गई, माता पार्वती हो गई और राधा जी हो गई, उनके सामने आपको लंबी बाती का दीपक लगाना चाहिए, ठीक है। मतलब कि देवताओं के सामने आप गोल बाती का दीपक लगाएंगे, देवियों के सामने आप लोग लंबी बाती का दीपक लगाएंगे। जैसे कि तुलसी माता जो है वो देवी हैं तो उनके सामने आप लंबी बाती का दीपक लगाया कीजिए, ठीक है। तो ये बात भी आप लोगों को विशेष रूप से ध्यान रखनी है, इन नियमों का पालन आपको ज़रूर करना है। अब दोस्तों अगला जो नियम है वो ये है कि आप लोगों को शनिवार के दिन, मतलब नववर्ष तो आ ही रहा है, अब इस नववर्ष में जब भी शनिवार पड़ता है, मतलब आप पूरे साल आप ये नियम बना लो कि शनिवार जब जब भी पड़ता है, और अगर आप लोग चाहते हैं कि आपके घर में माँ लक्ष्मी की कृपा हमेशा रहे, विष्णु जी माता लक्ष्मी की कृपा हमेशा रहे, तो भाई आपको ये नियम आपको पूरे साल अपनाना चाहिए कि शनिवार के दिन आपको प्रत्येक शनिवार को पीपल के नीचे एक घी का दीपक लगाने ज़रूर जाना चाहिए शाम के समय, मतलब प्रदोष काल में। कब जाना चाहिए? शनिवार की हम बात कर रहे हैं ना।
शनिवार के दिन आपको एक घी का दीपक तैयार करके किसी भी पीपल के वृक्ष के नीचे जाकर दीपक को प्रज्वलित ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष के नीचे विष्णु जी और माता लक्ष्मी का वास होता है और जब आप वहाँ पर दीपक लगाने जाते हैं तो माता लक्ष्मी और विष्णु जी आपके घर तक आपको घर में जो है प्रवेश करते हैं ना। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है, शनिवार के शनिवार आपको जो है घी का दीपक पीपल के वृक्ष के नीचे ज़रूर ज़रूर लगाने के लिए जाना ही जाना है। इसके, इससे आपके घर में कभी भी लक्ष्मी जी धन की कमी नहीं होगी, है ना। उसके बाद दोस्तों रविवार के दिन कभी भी आपको जो है यहाँ पर पीपल के वृक्ष के नीचे नहीं जाना है। शनिवार को जाना है आपको दीपक लगाने के लिए, पर रविवार को कभी भी पीपल के वृक्ष के नीचे नहीं जाना है, क्योंकि अगर आप लोग रविवार के दिन पीपल के वृक्ष के नीचे कोई भी काम करने गए या दीपक, वैसे तो दीपक लगाने नहीं चाहिए क्योंकि जाना ही नहीं चाहिए, है ना, रविवार के दिन पीपल के वृक्ष के नीचे अगर आप लोग जाते हैं तो इससे आपके घर में दरिद्रता आएगी। दरिद्रता कहने का मतलब है कि आपके घर में लड़ाइयाँ होंगी, झगड़ा होगा, धन की कोई आवक नहीं होगी, आपके घर में धन की कमी हो जाएगी। तो इसीलिए आप लोगों को कोशिश ये करना है कि आप कभी भी रविवार के दिन पीपल के वृक्ष के नीचे भूल कर भी ना जाए, है ना। इन बातों का आपको थोड़ा विशेष रूप से ध्यान रखना है। अब दोस्तों एक बहुत ही विशेष हम आप लोगों को बात बताते हैं जो कि आपको इस नववर्ष में ध्यान रखनी है। आपके घर में फ्रिज होगा, ज़्यादातर लोगों के घर में होगा, अगर नहीं भी है तो आपके घर में एक डलिया होगी, है ना। अब उस डलिया में आप लोग क्या करते हैं, आपके घर में जो है मिर्चियाँ आती हैं, सभी को सब्जी आती है, पर दोस्तों आप लोगों को कभी भी नींबू और मिर्ची को एक साथ नहीं रखना चाहिए। क्या नहीं रखना चाहिए? नींबू और मिर्ची। नींबू आप जानते हैं ना कौन सा होता है और मिर्ची आप जानते हैं कौन सा होता है। नींबू मिर्ची को कभी भी एक साथ फ्रिज में नहीं रखना चाहिए, ना ही एक डलिया में रखना चाहिए, क्योंकि दोस्तों आप लोग जानते हैं नींबू मिर्ची किस चीज़ का प्रतीक है कि जो है ये दुकानों के बाहर लगाया जाता है, मतलब जो बुरी नज़र लगती है ना तो वो बाहर के बाहर ही रुक जाती है। दरिद्रता जो आती है ना वो बाहर के बाहर ही जो है रुक जाती है, क्योंकि उनका जो नींबू मिर्ची जो आप मिला देते हो ना तो वो बाहर के बाहर ही रुक जाती है। पर यही चीज़ अगर आप लोग घर में कर रहे हो, भाई नींबू मिर्ची को भले ही आप लोग कुछ मतलब बांध कर नहीं रख रहे हो, ऐसे ही रख रहे हो, आपकी डलिया में आपके फ्रिज में जो है अगर आप नींबू मिर्ची को मिला कर रख रहे हो तो आप ये समझो कि आपके घर में दरिद्रता आनी ही आनी है, है ना। तो इसीलिए आप लोग इस नियम का भी पालन कर लेना इस नव वर्ष में कि आपको नींबू अलग रखना है और मिर्ची अलग रखना है। ये दरिद्रता का कारण बन जाएंगे अगर आप लोगों ने दोनों को मिलाकर एक साथ रख दिया है, ठीक है। तो आपको फ्रिज में एक साथ दोनों चीज़ों को नहीं रखना है, ना ही एक डलिया में जो है नींबू मिर्च को एक साथ मिलाकर रखना है। अगला जो विशेष नियम है वो ये है कि आप लोगों को जो है रात में जब आपका रात का खाना बन बच जाए, मतलब रात का खाना आप लोग बनाते हो, आपके घर के सभी सदस्य रात का भोजन ग्रहण कर लेते हैं, तो दोस्तों आपको ऐसा नहीं कि बिल्कुल रात में आप पूरी सब्जी बिल्कुल चाट मतलब पूरी बिल्कुल खाली करके ही जो है आप सुकून लें, आपकी पूरी रोटियां ख़त्म हो जाएं जब तक आप लोग बिल्कुल खाते ही रहें, ऐसा आपको नहीं करना चाहिए। रात का भोजन आपको थोड़ा बहुत ज़रूर बचा कर रखना चाहिए, भले ही आप लोग एक रोटी ही क्यों ना बचा कर रखो, एक रोटी ज़रूर आपको बचा कर रखनी चाहिए। गाय की तो आप मतलब देते हो नहीं देते हो वो हमें नहीं पता है, पर गाय की तो वो रखी रहती है, पर साथ में एक, एक दो रोटी आपको अलग से बचा कर रखनी चाहिए रात में, क्योंकि कहा जाता है कि लक्ष्मी जी रात में आती हैं और वो देखती हैं कि आपके रसोई घर में क्या-क्या चीज़ अभी बची हुई है, ठीक है। भले ही सब्जी आप लोग मत बचाओ, पर रात के भोजन के बाद एक दो रोटी आपके जो है उस रोटी के डब्बे में ज़रूर बचनी चाहिए, है ना। इस बात का ध्यान रखना है आपको। उसके बाद दोस्तों आपके घर में जहाँ पर भी आप अपना घी रखते हैं, शुद्ध देसी गाय का घी जो आप रोटियाँ में लगा लगा कर खाते हैं, वो घी की बाटकी कभी भी ख़त्म नहीं होना चाहिए। उस घी की बाटकी में भले ही एक चम्मच ही क्यों ना घी हो, आधा चम्मच ही क्यों ना घी हो, वो घी बचा रहना चाहिए। कभी भी घी की बाटकी में घी ख़त्म नहीं होना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है, है ना। दोस्तों ये सारे वो विशेष नियम थे जो कि आपको अपने नववर्ष में ध्यान में रखना है। और जिस जिस व्यक्ति ने, जिस घर परिवार ने जो है नियमों का पालन कर लिया, उसके घर में कभी भी कोई दुख समस्या नहीं आ सकती है, धन की कमी नहीं हो सकती है, रोग बीमारियां उनके घर में किसी की किसी भी सदस्य को नहीं घेर सकती हैं। तो इन नियमों का पालन ज़रूर करें, इस वीडियो को एक शेयर ज़रूर करें ताकि और लोगों तक ये जानकारी पहुँच सके। और ये जानकारी हमने आपको निकाल कर दी है, ये पंडित जी के द्वारा ही दी है। पंडित जी ने अपनी अलग अलग कथाओं में बीच बीच में इन विशेष बातों के बारे में बताया जो कि हमने आपको बता दी हैं। ढूंढ ढूंढ कर निकाल कर हमने आपको ये जो है सारी बातें बताई हैं। आपके कोई प्रश्न हो, आप कुछ पूछना चाहते हो तो comment में पूछ सकते हैं। और यही सब बातें अगर आप लोग आराम से बैठकर पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट भोलेनाथ भक्ति डॉट कॉम पर जाकर भी वेबसाइट पर जाकर पढ़ सकते हैं, जिसकी स्पेलिंग है B H O L E N A T H B H A K T I dot com, है ना। भोलेनाथ भक्ति डॉट कॉम पर जाकर ये सारी जानकारी आप लोग लिखित के रूप में वहाँ पर पढ़ सकते हैं आराम से बैठकर, है ना। तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, कोई भी समस्या आती है तो comment करके पूछ सकते हैं। ओम नमः शिवाय, jaybholebaba, श्री शिवाय, नमस्तुभ्यम।